Welcome to StudyGram YouTube channel. जैसा कि हमने पिछले वीडियो में टाइप नंबर सेकंड तक कर लिए थे दिशा के, अब करते हैं अपन टाइप नंबर थर्ड। ठीक है, टाइप नंबर थर्ड है पाइथागोरस प्रमेय पर आधारित प्रश्न। ये पाइथागोरस प्रमेय कैसे होते हैं वो देखते हैं अपन। देखिए, जैसे इस टाइप से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जिसमें ये होता है आधार, ये होता है लंब और इसे कहते हैं <clears throat> कर्ण। ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय कहती है कर्ण स्क्वायर is equal to Aadhaar square plus लंब स्क्वायर। पाइथागोरस प्रमेय कहती है कर्ण स्क्वायर is equal to Aadhaar square plus लंब स्क्वायर। अब मुझे बताओ यहाँ पे कर्ण क्या है, z है। कर्ण क्या है, z, यानी z का स्क्वायर। आधार क्या है इसमें, x, यानी x का स्क्वायर। और लंब क्या है, y, यानी y का स्क्वायर, यानी z square is equal to x square plus y square. और z, केवल z का मान चाहिए मुझे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रूट आ जाएगा, यानी कि x square plus y square का रूट में के अंदर क्या आ जाएगा, x square plus y square. Clear है आप लोगों को? चलिए अब आता है टाइप, <clears throat> इसके अंदर क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं, चलिए देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन है, राम अपने घर से चार किलोमीटर उत्तर की ओर गया, फिर वह दाएं मुड़ा और तीन किलोमीटर चला। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी और कौन सी दिशा में है, और कौन सी दिशा में है। तो देखिए, देखो राम अपने घर से चार किलोमीटर उत्तर की ओर गया, यहां से उत्तर कहां जाएगा, ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, यहां से उत्तर ऊपर जाएगा। कितना किलोमीटर, चार किलोमीटर। फिर वह दाएं मुड़ा, अब दाएं इधर ही मुड़ेगा और कितना किलोमीटर चला, तीन किलोमीटर। अब दाएं मुड़ा कितना किलोमीटर चला, तीन किलोमीटर। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान, उसका प्रारंभिक स्थान कौन सा है, ये वाला, यहां से दूरी पूछी गई है और यहीं से क्या पूछी गई है, दिशा पूछी गई है। यहीं से इसकी दूरी पूछी गई है और यहीं से दिशा पूछी गई है। सॉरी, इसको थोड़ा ध्यान से लिख देता हूं। चलो देखिए, ठीक है। अब आता है, मैंने आपको लोग बताया था कि जब भी कोण के सामने वाली दूरी पूछी जाती है उसे क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। और कर्ण अपने को पता नहीं है, लेकिन मुझे ये पता है कि पाइथागोरस प्रमेय में कर्ण निकालने के लिए क्या होता है, कर्ण स्क्वायर इज इक्वल टू आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, कर्ण स्क्वायर is equal to Aadhaar square plus लंब स्क्वायर, ठीक है। मुझे बताओ आधार कितना है, तीन किलोमीटर, कितना है, तीन किलोमीटर, यानी तीन का स्क्वायर। और मुझे बताओ लंब कितना है, लंब कितना है, चार, यानी चार का स्क्वायर कितना है, चार, चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर होता है नौ, चार का स्क्वायर होता है सोलह, टोटल कितना हो जाएगा, पच्चीस। अब यहां पे कर्ण का स्क्वायर है, मुझे तो क्या चाहिए, कर्ण चाहिए, स्क्वायर थोड़ा चाहिए, तो यहां से स्क्वायर हटेगा तो यहां पे क्या आ जाएगा, रूट, और रूट पच्चीस का मान कितना होता है, पांच। आई बात समझ में, तो कितना हो जाएगा, पांच किलोमीटर। कितना हो जाएगा कर्ण, पांच किलोमीटर। अब आती है क्या दिशा ज्ञात करने की, कौन सी दिशा में, यहां से प्रारंभिक स्थान से। तो मैंने आप लोगों को बता रखा है जब भी दिशा ज्ञात करनी हो तो ये वाला पॉइंट यहां रख दो, ऊपर की दिशा, ऊपर की दिशा उत्तर, नीचे, और ये सामने वाली दिशा पूर्व, तो ये बीच की दिशा कौन सी हो जाएगी, उत्तर पूर्व। क्लियर है या नहीं है आप लोगों को, क्लियर है। चलिए अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोहन अपने घर से चार किलोमीटर दक्षिण की ओर गया, फिर वह दाएं मुड़ा और तीन किलोमीटर चला, फिर बाएं मुड़ा और चार किलोमीटर चला, फिर अंत में दाएं मुड़ा और तीन किलोमीटर चला। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी और कौन सी दिशा में है?
चलिए देखो, सोहन अपने घर से चार किलोमीटर दक्षिण की ओर गया। मुझे बताओ दक्षिण कहाँ जाएगा, ऊपर या नीचे? नीचे जाएगा। कितना किलोमीटर? चार किलोमीटर गया। फिर वह दाएं मुड़ा। मुझे बताओ यहाँ से दाएं इधर जाएगा या इधर जाएगा? ऑब्वियसली इधर जाएगा। कितना किलोमीटर? तीन किलोमीटर मुड़ा। फिर वह बाएं मुड़ा। कहाँ मुड़ रहा है? बाएं। बाएं ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा? नीचे जाएगा। घड़ी की देखो, घड़ी अगर यूं है तो ऊपर ही जाती है, लेकिन घड़ी की विपरीत दिशा में क्या आ जाएगा? बाएं आ जाएगा। कितना किलोमीटर? चार किलोमीटर। फिर वह दाएं मुड़ा। अब दाएं यहां से कहां जाएगा? ऑब्वियसली इधर ही जाएगा। कितना किलोमीटर? तीन किलोमीटर। अब वह अपने प्रारंभिक स्थान, ये वाला इसका प्रारंभिक स्थान है, यहां से इसकी दूरी और दिशा पूछी गई है। तो मुझे एक बात बताओ, दूरी सबसे पहले दूरी निकालते हैं। तो मुझे बताओ आधार कितना है? तीन और तीन छः। कर्ण स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होता है? आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। मुझे बताओ आधार कितना है? तीन और तीन छः, छः का स्क्वायर प्लस लंब कितना है? चार और चार आठ, यानी कि तीन सौ, चार और चार आठ, यानी आठ का स्क्वायर, छः का स्क्वायर छत्तीस, आठ का स्क्वायर चौंसठ, टोटल हो गए हंड्रेड यानी सौ। तो कर्ण में से स्क्वायर हटेगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? यहाँ पे कर्ण तो यहाँ पे रूट, और रूट सौ का मान कितना होता है? दस, यानी कि टोटल दूरी कितनी हो जाएगी? दस किलोमीटर। कितनी दूरी हो जाएगी? दस किलोमीटर। अब आता है इसकी दिशा ज्ञात करनी, कहां से? प्रारंभिक स्थान से। तो प्रारंभिक स्थान यही है, तो मुझे बताओ नीचे वाली दिशा कौन सी होती है? दक्षिण। मुझे बताओ ये सामने वाली दिशा कौन सी होती है? पश्चिम। तो ये बीच वाली दिशा कौन सी हो जाएगी? दक्षिण पश्चिम। क्लियर है या नहीं है आप लोगों को? क्लियर है आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट, अब आता है टाइप नंबर फोर। नेक्स्ट टाइप है टाइप नंबर फोर। टाइप नंबर फोर है अपना रेलगाड़ी पर आधारित प्रश्न। टाइप नंबर फोर है रेलगाड़ी पर आधारित प्रश्न। तो देखिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे। टाइप नंबर फोर देखिए क्वेश्चन है, कोई रेलगाड़ी पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है, चल रही है, हवा उत्तर से दक्षिण की ओर चल रही है, धुआं किस दिशा में जाएगा? धुआं किस दिशा में जाएगा?
तो देखिए किस दिशा में जाएगा। देखें रेलगाड़ी जो है पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है, तो देख लो ये रेलगाड़ी है अपने पास में, ये रेलगाड़ी है, ये पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है। मान लो हवा नहीं चल रही है तो हमेशा एक बात ध्यान रखना कि रेलगाड़ी जिस दिशा में चलती है धुआं उसके जस्ट विपरीत दिशा में होता है। तो मुझे बताओ धुआं कहाँ जाएगा? पीछे वाली दिशा में जाएगा। कहाँ जाएगा? पूर्व की ओर जाएगा। आई बात समझ में? अगर हवा नहीं चल रही है तो, अगर हवा नहीं चल रही है तो इसका धुआं कहाँ जाएगा? पीछे की दिशा में जाएगा। लेकिन हवा कहाँ चल रही है? उत्तर से दक्षिण की ओर। हवा कहाँ चल रही है? उत्तर से दक्षिण की ओर चल रही है। तो एक बात देखिए यहाँ पे कि रेलगाड़ी कहेगी मैं धुआं फेंकूंगी पूर्व की ओर, रेलगाड़ी क्या कहेगी? मैं धुआं फेंकूंगी पूर्व की ओर, ठीक है। हवा क्या कहेगी? मैं धुआं फेंकूंगी दक्षिण की ओर, क्योंकि हवा कहाँ चल रही है? उत्तर से दक्षिण की ओर चल रही है। तो हवा क्या कहेगी? मैं धुआं फेंकूंगी दक्षिण की ओर। तो धुआं बेचारा क्या करेगा? दोनों की बात मानेगा, क्या करेगा? बीच में चला जाएगा, दक्षिण और पूर्व, दक्षिण पूर्व की ओर। क्लियर है या नहीं है आप लोगों को? आई बात समझ में? इसका एक शॉर्टकट मैं बता देता हूं आप लोगों को कि रेलगाड़ी की पहली दिशा और हवा की दूसरी दिशा, रेलगाड़ी की पहली दिशा और हवा की दूसरी दिशा। तो मुझे बताओ रेलगाड़ी की पहली दिशा कौन सी है? पूर्व। हवा की दूसरी दिशा कौन सी है? दक्षिण। तो कहां पे आ जाएगा? दक्षिण पूर्व। क्लियर है या नहीं है आप लोगों को बता दिया गया है। आई बात समझ में? एक लास्ट क्वेश्चन देखिए, कोई ट्रेन दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है, हवा पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है, चल रही है, धुआं किस दिशा में जाएगा? धुआं किस दिशा में जाएगा? देखिए तो देखो इधर आप लोग कि कोई ट्रेन दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है, यानी कि दक्षिण से कहाँ जा रही है? ऊपर की ओर जा रही है, दक्षिण से उत्तर की ओर चल रही है। चलो ठीक है, चल गई। अगर मान लो हवा नहीं चलती तो धुआं कहाँ जाता? दक्षिण की ओर। कहाँ चला जाता धुआं? दक्षिण की ओर। लेकिन हवा चल रही है, कहाँ चल रही है? पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है, पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है। हवा कहाँ चल रही है? पूर्व से पश्चिम की ओर चल रही है। तो देखो आप लोग, अगर रेलगाड़ी नहीं, सॉरी हवा नहीं चलती तो धुआं कहाँ जाता? दक्षिण की ओर। अब हवा कह रही है मैं धुआं फेंकूंगी पश्चिम की ओर, ठीक है, रेलगाड़ी कह रही है मैं धुआं फेंकूंगी दक्षिण की ओर। धुआं क्या करेगा? दोनों की बात मानेगा, कहाँ चला जाएगा? बीच में, दक्षिण और पश्चिम में, दक्षिण पश्चिम। आई बात समझ में? क्लियर है या नहीं है? या फिर ये देख लीजिए, रेलगाड़ी की पहली दिशा, हवा की दूसरी दिशा कौन सी है? दक्षिण पश्चिम, यानी कि दक्षिण पश्चिम। क्लियर है या नहीं है आप लोगों को? आई बात समझ में? चलिए एक आज का लास्ट क्वेश्चन जो आपको कमेंट्स बॉक्स में, कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करना है, उसका आंसर मैं अभी आप लोगों को नहीं बताऊंगा। चलिए देखिए, राहुल पटरी की ओर पीठ करके खड़ा है, पीठ करके खड़ा है। कोई ट्रेन, कोई ट्रेन उसके बाएं से दाईं ओर जा रही है, दाईं ओर जा रही है। धुआं उत्तर की ओर जा रहा है, रहा है, तो राहुल का मुंह, मुंह किस दिशा में होगा? तो राहुल का मुंह किस दिशा में होगा? ये क्वेश्चन आप लोगों को घर से करके लेके आना है, ये क्वेश्चन घर से करना करके लेके क्या आना है, करना ही है घर पे। कमेंट बॉक्स में इसका आपको कमेंट करना है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, बाकी टाइप करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.